इसको देखिए, कोबाल्ट 27 अटोमिक नमबर होता है और 60 तो इसमें न्यूट्रोन किते हो गए 33 और प्रोटोन किते हो गए 27 मतलब यह हुआ कि इस अटोमिक नमबर इस अटोमिक नमबर हो यह है इस अटोमिक नमबर हो जाएगा और इस आएज न्यूट्रोन तो रिलेटिवली इसका रीजन क्या होगा न्यूट्रोन ही ज्यादा है तो सी अप्शन विल भी दा आंसर